परमेशन ने हमें चुना है और परमेशन ने हमें अपना बनाया है यह बहुत कीमती चीज़ परमेशन ने हमको दिये है बहुत कीमती चीज़ आप इस चीज़ को आप इस आशीश को कम में समझ दिये जो परमेशन ने आपको दिये है लेकिन इस उद्धार को जो परमेशन हमे मुफ्ट में दिया है उस उधर को हमें समाल कर रखना है और हमारे मनों प्रमिश्र कर चिनना जाए हम परमिश्र के योग यगर नहीं ठेहरे आने के वक्त कि हमको नहीं कर जाये हमारे मन में रहती है क्योंकि हमें संसार में हैं और संसार का डर है क्योंकि one को हम परमिश्य के शरणों में नहीं हैं. हम कलीशिया आते हैं और कलीशिया में वश्रों को सुनते हैं, समझते हैं, वावाई करते हैं, तालियां भी बजाते हैं, लेकिन उसमें चलने के लिए हम अपने आपको कमजूर पाते हैं. हालेलुया. रेसलोड. इसलिए मन में डर लेता है. कि क्या होगा? हम इस संसार में रहे पाएंगे? हम जब इशू आएगा तो क्या जा पाएंगे? हालेलुया. उसके लिए आज का जो वचन है, मैं आपको बताऊंगा, कि किस तरीके से हमें अपने आपको इजाशना है और हमें अपने आपको तयार रखना है ताकि हम अपने उध्धार को न खो दें. हालो, सब लोग सुन रहे हैं? हम लोग अपने उध्धार को न खो दें. हालेलुया, ध्यान से समझेए. अगर आप इस वचन को ध्यान से समझेंगे और सुनेंगे, मैं आपको सच कह रहा हूँ आपके अंदर एक शक्ती का एसास होगा एक शक्ती का एसास होगा आपके अंदर आप महसूस करेंगे कि येस मुझे कैसे जीना है क्योंकि मसी जीवन जीना बहुत जरूरी है और बहुत से लोग उसमें फेल हो जाते हैं मसीयत को समाल के रखना बहुत मुश्किन है पाना बहुत असान है इस्यू मसी का अनुगर हमने विश्वास किया और बबत असमा लिया और इस्यू मसी पर विश्वास किया और हम आशी इस्पाल चुके हाललुया इस्यू मसी ने हमें चुर लिया लेकिन उसमें बने रहना मु गुजड़ते हैं, रोज बारोज आप उस अजमाईशों से गुजड़ते हैं, रोज बारोज शैतान आपको अजमाईशों में लाकर पाप में खेशने की कोशिश करता है। अगर आप शरीर से बैठे हैं, यहां पर तो आप गलत बैठे हैं, रोज आप वशनों को समझना चाहते हैं, तो अपनी आत्मा को सामने लेकर आईए, अपनी आत्मा के द्वारा सुनने की कोशिश करिए, रोमन 6, 12, 13, 14, मैं आपके लिए पढ़ लोगा, उसके बाद हमारी ब आपको अपने मरण हार शरीर में प्रभुता ना करने दो, कि तुम उसकी लालसाओं को पूरा करो, और ना अपने शरीर के अंगों को अधर्म के हत्यार बनाकर पाप को सौपो, परनतु अपने आपको मृत्कों में से जीवित जानकर अपने अंगों को धर्मिक्ता के हत्या को सौब दो, चौधवा, तब पाप तुम पर प्रभूता करने नहीं पाएगा, क्योंकि तुम व्यवस्टा के अधीन नहीं हो, परन्तु अनुग्रह के अधीन हो, हालेलुया, अनुग्रह क्या है, यह परमिश्ण का अनुग्रह है कि उसने हमें चुन लिया, बाइबल कहती ह जो विश्वास करेगा इश्व मस्जी पर वो आशीश पाएगा, जो उसका नाम लेगा वो उद्धार पाएगा, हालेलुया, यह प्रभू का अनुग्रह है, यह प्रभू का अनुग्रह है कि उसने हमें पापों श्रापों से मुक्त किया, ताहुत कहता है, भजन 32 का एक, धन्य है वो वेक्ति जिसके पाप शमा किये गए, हालेलुया, हमारे पापों को परमेशन ने शमा कर दिया, हमसे भी ना पूछे, हमें चुनने से पहले उसने हमारे पापों से हमको मुक्त कर दिया, शमा कर दिया, कितना बड़ा आशीश हमको दिया है परमेशन, कितना बड लो ये, इस अनुरह की कीमत को जिसीन आप समझ जाएंगे बरदर, आपके चलने में, आपके बैठने में, आपके जीवन जीने में, आप हर पल इस्तरक रहेंगे, अलर्ट रहेंगे, मुझ खोलने से पहले, किसी के सामने अपना मुझ खोलने से पहले, किसी को देखने से पहल आप alert होंगे नहीं अपने आपको जाचेंगे कि मैं किस निगा से देख रहा हूँ मेरे मुझे निकली हुई बात किसी भाई को चोट ना पहुचाए किसी बहन को चोट ना पहुचाए मैं जब मुझे बोल रहा हूँ कहीं मेरा घमन दे उस पे ना आए जबने हैं जो मन का दीन है क्योंकि सुरक अधिकारी वोही है हमें दीन तके साथ रहना इसलिए हमें हर पल अपने आपको जाचना है लेकिन वो कहता है अनुग्रे हम अनुग्रे के अधिन है इसलिए अनुग्रे को अगर हम वेस्ट कर देंगे, अगर अनुग्राय की वैल्यू को नहीं समझेगे, मेरे भाई, तो हम प्रभु को नहीं समझ पाएंगे, हम उसके प्यार को नहीं समझ पाएंगे, हम उसकी दया को नहीं समझ पाएंगे, हाललुया, प्रभु का अनुग्राय है, प्रभु के किरपा, हालल पहली सदी के जो सेवक थे, जो बाराचेले थे, आज मैं आपको बताऊंगा कि वो कैसे रहते थे, वो कैसे अपना जीवन बिताते थे, हाललुया, वो बाराचेले, उन बाराचेलों की वज़ा से, उन बाराचेलों के द्वारा, पवित्रात्मा के आशीर उन्होंने पूरी द केलीफोन नहीं था, उस सोमें गाड़ी नहीं थी, प्लेन नहीं था, शिप था, नाओ के दोरह लोग जाते थे, पैदल जाते थे, प्रेस अलॉट, चिट्कियां लिखते थे, लेकिन उन्होंने संसार्थ पहुंचाया, क्यों पहुंचाया, वो ही थे आदमी, वही विश्वा के पास, दूसरा पत्रस, एक का एक, बाइबल कहती है, पत्रस के जो विश्वास हमारे अंदर था, वही विश्वास आपको मिला है, उन्होंने उस विश्वास का उप्योग किया, और हम उस विश्वास का उप्योग नहीं कर पा रहे हैं, क्यों नहीं कर पा रहे हैं, आज म लिए बहुत महत्पूर है कि उधार लेने के बाद, बगतिस्मे के बाद, लेने के बाद, हमें नया जीवन मिलने के बाद, हमें कैसे जीना है, हमें जीवन कैसे बिताना है, प्रेज अलॉट, आलेलिया, आप लोग तयार हैं, तयार हैं, सबसे पहले तो जो हम, पापों से कैस ना करने दो कि तो उसकी लालसाओं को बूरा कर tą कैसे है का साय के अंदर प्रभूता करता है कभी आपने सोचा है इनले लुए इसलिए इस्टिया यह कहता है कि ना गलत देखो ना गलत सनो ओप कहां से आता है हिन आपकर कोई चीज गलत देख रहे हैं अप तो पाप, आपके अंदर आ जाता? हाल एलिया ध्यान से सुनिए अगर आप कोई वीडियो देख रहे हैं, अगर आप कोई पिक्चर देख रहे हैं गलत आप नीश देखी और उसमें पाप है, उसमें वहविचार है, उसमें प्रोध है, उसमें हत्या है तो वो पाप आपके अंदर आ जाता है तो आपके अंदर आ जाता है तब वो अंदर आकर आपको उत्साहिद करता है आपके अंदर लालसा पैदा करता है निकलने की वो पाप आपके अंदर है वो निकलना चालता है लालसा पैदा करता है प्रेजलोड लालसा पैदा करता था कि वो पाप आप उस पाप को अपने द्वारा निकालें कि अलो कि क्योंकि आपके अंदर पवित्रात्मा नहीं है क्योंकि आपको रोक नहीं है और जो पाप है वो आपको उसाहित करता है आपको लालाईद करता है कि आप पाप करें, रूमियोग साथ का पंद्रा निका लिए, उननेस और बीस उसके बाद, वेस अलॉट, क्योंकि आपके पास कोई शक्ति नहीं है, आपके पास कोई शक्ति नहीं है, क्योंकि आपने बब्तिस्मा नहीं लिया, क्योंकि पुछ वचन कौन आपको शक्ति दे रहा है प्रात्ना उसकी आत्मा पुबूत्र आत्मा इसलिव क्या कहता है रूमय साथ का 15 दढ़ो जो मैं करता हूं उसको नहीं जानता उसको नहीं जानता एक मिनिट इक होता आपके साथ बिना जाने आप कर देते और जानने के बाद आपको दु आया ना, आले रही या, मैं कर गया, मैं बोल गया, मैं नहीं चाहता था, कि मैं ऐसा बोलू, लेकिन मैं बोल गया, मैं नहीं जानता था, कि मैं ऐसा बोल पाऊंगा, इसलों कहता है, जो मैं करता हूँ, उसको नहीं जानता, क्योंकि जो मैं चाहता हूँ, वो नहीं किया करता, परंतु जिससे मुझे घ्रना आती है वही करता हूँ मैं जानता हूँ यह चीज गलत है मैं जानता हूँ शराब पीना गलत है मैं जानता हूँ गुटका खाना गलत है मैं जानता हूँ गुटका खाते समय है सिरेट पीते समय एक फोटो देखता हूँ कि मुझे cancer हो सकता है, मेरा जीवन जा सकता है, शराब पीने से मेरे बच्चे रोठ पर आ सकते, मैं जानता हूं, सुनता हूं, लेकिन रोक नहीं पाता. होता है कि नहीं होता है praise the lot क्यों होता है क्योंकि आपके धन्दर कोई शक्ती नहीं जो आपको रोके इसलिए अधार के द्वारा परमेश्र अपनी शक्ती आपको देता है áलेलुया praise the lot तक आप उस शक्ति के द्वारा उसको रोके इसी का 19-20, कि आदमी कितना मजबूर हो जाता है, जब वो जानता है कि ये पाप है, जब वो जानता है कि मुझे पाप नहीं करना है और फिर भी करता है, तो इंसान की हलत क्या होती, यहां में पॉलुस ने बताया है, 19-20, क्योंकि जिस अच्छे काम की मैं इच्छा करता हूं वहां तो नहीं करता परन्तु जिस बुराई की इच्छा नहीं करता वहीं किया करता हूं अतर यदी मैं वही करता हूँ जिसकी इच्छा नहीं करता तो उसका करने वाला मैं न रहा परंतु पाप जो मुझ में बसा हुआ है वो ही करता है ये बास समझ भी आई पॉल उसको वो बता रहा है कि जिस काम को मैं करता हूँ और वो ही करता हूँ तो करने वाला कौन हुआ? मैंने हुआ तो कौन है मैंने अंदर? पाप इसलिए वो कहता है कि हे प्रभू मुझे इस पाप से कौन जोड़ाएगा कैसे? इसलिए इशू मसी को धरती पर आना पड़ा इसलिए परमिश्व ने योशना बनाई कि मैं अपने इकलोते पुत्र को धरती पर भेजूँगा जो इशू मसी उस इकलोते पुत्र पर विश्वास करेगा वो नाश नहीं होगा बलकि आनंतकाल का जीवन पाएगा हालेलुया क्योंकि वो शक्ति जैसे हम उध्धार लेते हैं जैसे हमारे पुत्रात्मा हमारे अंदर आती है और हमें शक्ति देता है आप समझे की नहीं समझे समझे की नहीं समझे इसलिए उध्धार हमारे लिए जरूरी है उध्धार का अनुग्रे अनुग्रे के द्वारा हमें उध्धार मिला लेकिन हम उस उध्धार को समझ कर हमें समालना है हमें समालना है लेकिं इनसान मजबूर होता है इनसान डड़ता है आज मैं आपको बताता हूँ कि बबतिसमे लेने के बाद आपको क्या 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 काम जरूरी होते हैं अगर आप पढ़ेंगे इसका X प्रेटिसमे काम दो अगर आप पढ़ेंगे 38 से लेकर leaves दो अर्फ से 47 से व्ह बीछ में देखिए बवतिस्मे के बाद कंड़िस्मा लेने के लिए आपको क्या करना पढ़ता है सबसे पहले अपने मन को भी चैनल की था अपका मन संसार की तरफ है आलो अपको मन-कहा है संसार की तरफ आपको कहा लाना है प्रभू की तरफ अपने मन को डाइवोट करना है प्रेज अलॉट सबसे पहले वो मन किसका है आपका है इसलिए जब आप जान जाएंगे जिस दिन आप समझ जाएंगे कि नहीं प्रभू इश्युही परमिश्वर का पुत्र है और मेरा आपकर अपने मन को प्रभू की ओर लाना है फिर मैं पस्चाताब नहीं ही है अब यह आप कहेंगे मन फिराना और पश्चाताब जो अलगव चीज़े आललिया मालो आप शराब पीते थे आप शराब पीते थे कल तक और आपने इशु मसी को ग्रहन के और आपने जाना कि इशु मसी को मुझे ग्रहन करना है और मैं पवित्र हूँ तो पवित्रता के लिए अब आपको शराब छोड़नी है तो आपने शराब से अपना मन फिरा ल पश्चताप नहीं करेंगे, जब तक हमें एहसास नहीं होगा कि जो जी रहे थे गलत था, जब तक हमारे अंदर ये एहसास नहीं होगा, कि पाप एक बुरी चीज है और हमें पाप में नहीं जीना है, इस चीज का एहसास करना पश्चताप है, हलो, समझें आप लोग हम जो जीवन जी रहे थे हम जो धोका दे रहे थे हम जो जूट बोल रहे थे हम जो हत्या कर रहे थे हम जो वेविचार कर रहे थे वो गलत है जब तक आप एहसास नहीं करेंगे हलो, प्रेस अलॉट अलेलुए अभी मालेज़ आपके बच्चे और आप नौकरी पे जाते और कोई भाई, कोई आपको लेकर गया दारू पीने के लिए कि चलो आज पाटी करते हैं, आज पगार का दिन पगार मिली है, चलो जाएंगे, प्रेस अलॉट कई लोग पी लेते हैं लेकिन के लोगों को आशास होता नहीं है मेरे बच्चे है घर में उनकी रोटी डोजी है, उनकी फीर से स्कूल की फीर से, मकान का किराया है हाललुया आपको कौन लेकर आता है? आपका हैसास ने ने भईया मैं करता है मेरी जो मिले हैं मुझे आपको तंखा मिली है, ये मेरे बच्छों के लिए, हललुया, तो क्या हुआ, अहसास, लेकिन वो अहसास आपका कब तक आपके पास रहेगा, जब आप पश्टाटाप करेंगे, जब आपको अहसास होगा कि नहीं, ये चीज गलत है, ये चीज कभी भी मुझे जीवन में आजमाईश में ला सकती है, ये पाप है, मुझे इस पाप को निकालना, जब आप पश्टाटाप करेंगे, हललुया, तब आप उसे, पाप करने से डरेंगे, अगर आप पाप करने, आप पश्टाटाप नहीं करेंगे, को पवित्र कर रहा है अपनी आत्मा के द्वारा उसने पवित्ता का आशीश आपको दिया है इसलिए आपको उस पाप को अपने अंदर निकालने के लिए परमेशर को सहयोग करना है हालेलिया परमेशर से कहना है कि मुझे मेरे पाप से शुद्ध करते पर रहो हालेलिया कब आप कहेंगे जब आप महसूस करेंगे कि आप जो करते थे वो पाप है अगर आप महसूस नहीं करेंगे मेरे कहने पर प्रेसलोट मुझे दूद्ध अच्छा ने रहता है मैं बोलो कि आपको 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 अहसास होगा कि नहीं जो शराब है वह पाप है जो नशा है वह पाप है जब तक आप महसूस निक प्रबू वही तो चाहता है पश्चत आप क्या है मरियम मगदिलिनी जो एक वह शरा थी उसने हैसास किया उसने महसूस किया कि जो मैं कर रही हूँ वो गलत है मैं जो जीमन जी रही हूँ वो गलत है इशुमसी ने क्या कहा जा मैं तुझे माफ करता हूँ लेकिन आगे से ऐसा मत करना हलो क्या कहा परमिश्यर आपको माफ करने के लिए तैयार है परमिश्यर आपको माफ करना चाहता है लेकिन वो क्या कहता है आगे से हलो क्या बोली ये बोली आगे से ऐसा मत करना जोर से बोली आगे से ऐसा मत करना आगे से ऐसा मत करना प्रेस अलॉट किसको बोला चुमर्सी ने मरियम मगदलीनी को आगे से ऐसा मत करना आगे से पाप मत करना प्रेस अलॉट पाप कौन करने वाला है उसके बाद मरियम, जब तक वो महसूस नहीं करेगी कि हाँ ये पाप है हलो उसने महसूस किया कि येस, ये पाप है तो वो पुविटता की जिने की जीने लगी पश्चाताब आपको महसूस कराता है कि ये पाप है बाइबल कहती है पश्चाताब करो क्यों? क्योंकि वो चाहता है कि आप महसूस करे महसूस करे कि जो आप कर रहे है पाप है, जो पिता आपको दे रहा है, वो पुविटता है आप महसूस करें कि आप अंदकार में रह रहे थे और इशू जोती है कि आपको महसूस करना है क्योंकि जब तक आप महसूस नहीं करेंगे तब तक उस पवित्ता की शक्ती को उस तुती की शक्ती को आप अपने अंदर महसूस नहीं कर पाएंगे महफूस नहीं कर पाएंगे शुरक्षित नहीं लग पाएंगे उसके लिए आप मेनत नहीं करेंग उसके लिए आप प्रातना नहीं करेंगे अलो अगर आप पश्चताब करेंगे तब आपको महसूस होगा कि नहीं जोती मेरे जीवन के लिए बहुत जरूरी है जोती में चलना मेरे लिए बहुत जरूरी है जिसे आप महसूस करने लग जाएंगे आप पाप से दूर हो जाएंगे आपके जीवन में प्रभू आपके जीवन में शेतान काम नहीं करेगा जिस दिन आपको एहसास हो जाएगा कि नो हललिया मैं जरा साभी पाप करूंगी तो मैं परमेश्ट को खो दूंगी हललिया इसके लिए दिए कि इसके लिए साथ चीज़े हैं इस में से दो मैंने बताईएं साथ चीज़े है उन्छा क्या किया था जब पत्रस ने पिंत्रकुस के दिन जब उसको पहोत्राख़ daton 120 लोगों को तो पत्रस ने लोग समझ जेके साथ अन्य अन्य भाशा बोल रहे हैं गलीली समझ रहते हैं यह मेरी भाशा बोल रहे हैं तो सब लोग समझ रहते हैं कि यह लोग मेरी भाशा बोल रहे हैं तो कहीं यह लोग नशे में हैं तो पत्रस कहता है यह लोग नशे में नहीं है यह पवित्रात्मा का सामर्थ है पवित्रा परमेश्र को पाना है कैसे परमेश्र को है इसे क्यों मरा क्यों मरके जिन्दा हुआ पत्रस सब कुछ बताया हाले लगया अगर हम पढ़ेंगे पहला एकस पढ़ेंगे एकस दो निकाल लिए 38 से पढ़ेंगे तब उसमें बताए है कि जब उसने पतरस ने बताया कि पतरसने बताया कि इशु मसी मरा मर के जिन्दा हुआ اور इशु को पाना ही सबसे जरूरी है और इशु मसी के जीवन को अपने अंदर लाना ही इशु की सच्चाई को को इश्यू की जोती को इश्यू की सत्य को अपने अंदर लाना हमारे लिए बहुत जरूरी है बिना उसके हमारा जीवन वेर्थ है जैसे उसने बताया तो उनने सब लोगों ने पूछा कि हम क्या करें हलो रेसलौट हम क्या करें हाल अर्थिस से पड़ी अर्थिस पत्रस ने से कहा ए पाप टर तुम में से हर एक अपने अपने पाप coloured के ये मसीग की नाम सब तीज माले तो तुम पवित्रा आत्मा का दान पाऊगे ये पिंजने है भर अभप उलो और पवित्र आत्मा का दान ओ .. हलो.. दान यानि कौन देता है दान? Pरमेश्वा.. हल случай.. टू कहता के मन यूइंट कैना ओ.. पॉपों की ख्षमा मांगो या कि को क्शेमा कि क्यों मांग नहीं है क्योंकि आपने गलत कि हैं कि आप ख्षमा मांगते हैं ≅ कई बच्चे होते हैं अपनी रिपोर्ट कार्ड आती है अपता चला कि सब जीरो आया है उसके सामने एक लगाकर बापा को दिखाते हैं बाबा मैं पास हो गया होता है कि अपने कभी यह था है किया है नहीं कि सोच क्यों राइबर आले लोट है मैं तो इंसान कहता है और आप कर देता है कभी को भी जीरो आता है साइन अपने पाबा के सुछव करीता है जब पाबा को महसूस होता है जब исनキ साइन करती ती आपके बच्चे के जीरी दो आए बाप को फता लगता है है मैंने साइन किया ही नहीं जब फता लगता तो उसने सारी worldwide कब उसने सारी किया जब उसका अहसास हुआ कि उसने गलस साइन किये हालेलिया कि क्यों ऐसास दिलवाया टीचर ने ताकि वो दुबारा ना करे हम शमा क्यों मांगते ताकि हम दुबारा वो काम ना करे परमेश्य क्यों चाहता है कि हम पस्चाताब करे ताकि हम दुबारा वो पाप अपने जीवन में ना दोह रहें हलो आपने शमा मांग ली, आज भी शमा मांगी, कल भी मांगी परसुमा मांगी, कोई फाइदा है शमा का मतलब क्या है कि आप एहसास करें कि मैंने गलत किया है आपको गलती हुई है तो जब आपने एहसास किया कि आपने गलत किया है, रोमियों, रोमियों छे का चार अगर निकालेंगे हम, तो पता से लगा कि बगतिस्मा क्या है, हमें बगतिस्मा लेते समय अपने पुराने मनिश्ट को गाड़ना है, पूरी तरीके से गाड़ना है, यानि कि हमें अपने आपको मारना है, जब हम पूर तो इसका मतलब आपको पहले मरना होगा एक जो बीज है एक जब किसान बीज बोता है तो बीज पहले मरता है उसके बाद पौदा निकलता है आप कोई भी बीज चावल है चावल है चावल कोई भी बीज है आप उसको एक खाद डालकर आप मिट्टी में दबाईए और दस दिन के बाद देखिए आप बीज को नहीं पहचान पाएंगे क्योंकि बीज मर सुका है जब बीज मरेगा तो वो पैदावार करेगा तो ही वो जीवित होगा इसलिए कि मरेंगे नहीं तब तक हम जिन्दा नहीं हूंगे परहिए कभी हमारे साथ कव रहेगा अब थाम दीजियें परमrichten मरे हुए लोगों को नहीं चाहता है वह नहीं चाहता कि मेरे अन्दर मेन मेरे मरे हुए उचाहता है जीवित, इश्यू जीवित था, इश्यू जीवित हुआ तो परमेशर के पास बैठा हुआ है, तो हमें अपने आपको मारना है और फिर परमेशर हमें जिलाएगा, आलले क्या लिखा हुआ है? तो उस मृत्यू का बबस्वित पाने से हम उसके साथ गाड़े गए ताकि जैसे मसी पिता की महिमा के द्वारा मरे हुआ में से जिलाया गया, वैसे हम भी नए जीवन की चाल चले, जिस तरह इश्यू मसी गाला गया, जिस तरह इश्यू मसी मरा, उसकी तरह हमें भी अपने प जाएं, निकोद्यूमस को इश्यू मसी ने का था, कि जब तक तुम नया जन्म नहीं पालोगे, तब तक तुम प्रभू को नहीं देख पाओगे, आललया, रेस अलॉट, तब तुम स्वर्ग नहीं पहुंच पाओगे, उसने क्या कहा था, कि एक बुड़ा आदमी, अपनी माकी कोख में जाकर फिर कैसे वह बुड़ा सकता है, इश्यू मसी ने का नहीं, जल और आतमा के दौरा, जब तुम नया जन्म प्राप्त करोगे, तो तुम पिता से मिल पाओगे, हाललॉया, प्रेस अलॉट, हमारे लिए नया जन्म बहुत जरूरी है, क्योंकि उसकी आतमा उसी में मिलती है, तो समझेगि निया आप, बबबतिस्मे के लिए मन फिराओ और पच्च्चताब, उसके बाद हमें पवित्रात्मा का आशीष मिलता है, हाललॉया, पवित्रात्मा का वरदान, यानि कि हम अपने आप नहीं ले सकते हैं, वो हमें तुम देता है, हलो, कौन मेशी निय बबतिस्मा लिया. अगर मती चारं और लूकशार में देखेंगे, स्वर्ख खुला और पवित्रात्मा कबूतर की नई आए आकर इश्व मेशीप पर बैचे है. สनु फिल सी तरीके से जो हम अप्र ira summer लेंगे पुर्षाज के सबस्तों को माड़ कर जब नया मनुश्रत के सास्थ हम जीएंगे तो खुलेगा और पभीत्रात्म हमारे ऊपर आएगा अलॉ आप लो को समझ रहेज हैं के ना हात ला है 42 पढ़ेंगे कि बबतिस्मा लेने के बाद वो लोग क्या करते थे 42 दो का 42 कि प्रेज़तों काम एक्स 242 और वे प्रेज़तों के से लगातार शिक्षा पाने संगती रखने रोटी तोड़ने और प्राथ्रा करने में लेवलीन रहते थे हलो आजकल क्या हो रहा है हम बबतिस्मा पाते हैं और पिट संसार में चले जाते हैं कि क्यों हमारे जीवन में पवित्रात्मा काम नहीं कर पा रहा है क्यों अभी भी शैतान हमें हमें सताता है क्यों हमारे जीवन में आशीश नहीं मिल पा रहा है वो लोग क्या करते थे? पहली सिदिय की जो चेले थे जब ब़क्तिस्मा पाते थे वो क्या करते थे? पड़ो बिटा बैरले स्वावग मैं पढ़ो 42 और वे प्रेजितों से सिख्षा पाने और संगती रखने और रोटी तोड़ने और प्रात्ना करने में लॉलीन रहे लॉलीन रहे, लॉलीन लगे हुए है, समर्पित थे, सबसे पहले किस में? प्रेडितों से शिक्षा पाने में, घ्यान प्राप्त करने में, अब तक हम संसार में थे, प्रेड से लोट, आप कैसे रहेंगे पिता के पास? जब तक पिता का घ्यान हासिल नहीं होगा, तो लॉली रहते थे सिर्फ संडे को नहीं प्रेडितों के साथ लवलीम रहते थे लगातार शिक्षा हासिल करने में आपको पता है पॉलुस ने जब दमिश्ख में जाते हुए इशू मसीनियों पॉलुस को दर्शन दिये उसकी आखे बंदो गए तीन दिन उसने कुछ नहीं खाया वो उसके बाद बाइबल बताती है कि वो साथ साल तक कितने साल तक साथ साल तक वो ग्यान प्राप्त करने में लगा रहा है तीन साल अरब रेगिस्तान में रहा हो किसी को नहीं अरब रेगिस्तान में प्रातना करता रहा और परमिशा का ग्यान हासिल करता है हालेलुया तीन सा तर्तुस में पवितरात्मा उसे परमश्रा का ज्यान देता रहा और एक साल अंताकिया में पॉरुस ज्यान प्राप्तकरता रहा टोटल साथ साल तकड़ीबन और भी होंगे मैं जो जानता हूँ उसाथ साल पॉलुस ने ज्यान हासिल किया है प्रेस अलॉट वो जानता था वैवस्ता को मुसा की वैवस्ता को वो अच्छी तरह जानता था लेकिन समझता नहीं था हम बाइबल जानते हैं लेकिन समझते नहीं है उसने मुसा की वैवस्ता को समझने में अकेले रेकिस्तान में बैठा हुआ अब अवित्रात्मा के द्वारा 7 साल अपने प्रभू के दिए ऐसे ही नहीं हो गया हम लुग ज़रा सा पढ़ते हैं हम समते हैं हो गया काम नहीं अलिलुया हमें प्रभू के साथ रहना है अलिलुया होशे की मुस्तक चार काच्छे क्या कहता है होशे चार का छे कि मेरी प्रजा अज्ञानता की वज़े से नाश हो रही है कैसे नाश हो रही है अज्ञानता की वज़े से मेरी प्रजा है वो वो चुने हुए है क्यों लोग आते हैं चर्च में चले जाते हैं चंगा ही हुई आखों से दिखना शुरूटिया, कानों से सुरूदा शुरूटिया, चंगे हो गए और चले गए क्योंकि उनके पास ग्यान नहीं है हलो, उनके पास ग्यान नहीं है, मेरे ग्यान नहोने से मेरी प्रजा नाश हो गई है क्योंकि तू मेरे ग्यान को तुछ जानता है प्रोब्लम क्या है कि हम उसके ग्यान को तुछ जानते हैं हम रहे वाइवल पढ़ लेंगे या वाइवल पढ़ लेंगे वाइवल घर में रखी हुई है आपको वेल्यू नहीं है आप चाहतें कि मेरा काम हो जाए मुझे अच्छी नौकनी लग जाए मेरी पेटी के शाती हो जाए तक मैरा जाए जह बेर्क वेसी हो जाए उसको लिए क्या काम करता है यह भी लो आप यूअ अबंगो देख लेते हैं आप गन को चुछ समझते हैं इसीलिए उसकी उसकी कदर नहीं करते इसलिए वो ग्यान वो वचन आपकी जीवन में काम नहीं करते इसलिए आप भहीं के भहीं है आप आगे नहीं बढ़ता है जो उसके चेले थे जिन्होंने तीन हजार लोगों ने एकसेप्ट किया वो तीन हजार लोग क्या कर रहे थे प्रिडितों के साथ लगातार लॉलीन रहते थे लॉलीन रहते थे शिक्षा प्राप्त करने में पढ़ते थे नहीं समझ में पूछते थे प्रिड़तों से कि हमें बताईए ये क्यूं हुआ मुसा ने क्या कहा ये क्यूं कहा लॉलीन रहते थे वो लॉलीन कब रहेंगे आप जब आपके अंदर प्रेम होगा जब आपके अंदर प्रभू के लिए प्रेम होगा जिसे न आप जाएंगे कि इशु मसी मेरे लिए मरा है जिसे न आपको हिसास होगा कि ईशु मेरे लिए मरा है और उसने मेरे लिए अपना लहूब आया है आप लॉलीन रहेंगे आप लॉल लगाएंगे प्रात्रा करेंगे और ग्यान फ्याफ्तर करने की कोशिश करेंगे कोई भी रिष्टा अगर ग्यान आपका नहीं होगा चाहे वो रिष्टा पती का हो, चाहे वो पार्टनर का हो, चाहे कोई भी हो अगर आप पती के बारे में ज़्यदा नहीं जानती है और जानना नहीं चाहती है तो आपको रिष्टा बनेगा नहीं आप जानेगे नहीं मेरे पती क्या कमजोरी है या मेरी पती को क्या चाहिए मेरा पती किस से खुश होता है मेरा पती किस से नराज होता है ये सारी चीज़ें अगर आपको नहीं पता होंगे न आपका पती पतनी का जीवन नहीं चलेगा आपको जानना पड़ेगा नहीं मैं अपने पती की पती के आदलत को जानती हूँ उनको क्या चाहिए उनको क्या पसंद है उनको क्या पसंद नहीं है हललुया रेस अलॉट जब वो ग्यान हासिल करती हैं आप तो आप पती के और करीब आ जाती है फिर पती आपको बिना मांगे सब कुछ देता है गर की चावी आपको देता है पगार आई आपके हाथ में प्रेस अलॉट क्यों कि आपने पती को जान लिया है प्रमिश्ण क्या कह रहा है कि तू मेरे ग्यान को नहीं जानता है मेरी प्रजा है मेरे बच्चे हैं लेकिन उस ग्यान को नहीं समझ रहे हैं इसलिए वो नाश हो रहे हैं इसलिए जो प्रेडित थे जो बच्चे थे जो चुने हुए थे वो लगातार प्रेटों से मम्तिसमा लेने के बाद लगातार शिक्षा प्राप्त करते रहते थे हम तो संडे के संडे करते हैं समय नहीं है हमारे पास हमारे अंदर बोश नहीं है क्योंकि हम उस शिक्षा को उस वचन की कीमत को नहीं समझ रहे हैं हम नौकरी को इसकी वचन से ज़्यादा मेहत वो देते हैं हम अपने धंदे को वचन से ज़्यादा मेहत वो देते हैं अरे भाई रोज का आदा घंटा बैठो क्यों आधा गंटा बैठो कि मेरा प्रभू कौन है मेरा इशु कौन है वह क्रूस में क्यों मरा आधा गंटा गुटने टेको पवित्राद्मा आपको बताएगा साथ साल वो अकेला था किसी के साथ में था पालूस अरब रेजिस्तान में तीन साल अकेला था तर्तुस में तीन साल अकेला था अंताजिया में एक साल था क्योंकि वो जान चुका था इशू मस्छी को क्योंकि वो जान चुका था इशू के प्यार को इसलिए वो लगातार लवलीम रहता था मुझे और चाहिए और बाइबल किती है कि पॉलस ने चौदा किताबें की है चौदा अगर अब्राणियों की किताब को आप भूल जाएं तो तेरा किताबें तेरा किताबें पॉलस ने इस बाइबल में लिखी है वह प्रकाशन जो किसी को नहीं दिया परमिशन ने पालुस को दिया आपने दूसरे चुणा था इशियो मसीने बारा चुणा को पालुस को जगा प्रकाशन मिले क्यों? क्योंकि वो लाई लगा के घुमता रहता था मांगता था था मुझे और बताई 2002 मुझे और बताईए, मैं आपके और करीब आना चाहता हूँ, विदूल की बाते नहीं, इदर दर की बाते नहीं, और आप देखिए उसकी प्रिशिंग में, आप उसकी पत्रियां पढ़िए, कोई फालतो बात रही है, सटीक, यहां हम रिश्यदारी निभाने के लिए नहीं हम ग्यान हासिल करने के लिए आएं, इसलिए जो चेले थे, जिन को चेले बने हैं जो नहें बबतिस्मा लिया, कर शिक्षा प्राप्त करते थे। नमबर दूसरा क्या है संगती रखने के लिए संगती रखते थे आललिया जैसे पिछली हफ़ते से हमने शुरू किया है परवित रात्मा के आश्यरवास से के हर बहन जितने भी हमारे लीडल्स हैं वो एक दुरूसले के घर में जाएंके प्रात्रा करेंगे रोज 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 है अगर आप नहीं तो आप आजाईये। रोज प्रात्रा करनी है रोज एक घंटा यह जो 40 दिन 24 घंटे की प्रात्रण ही अलग है और रोज एक घंटा की प्रात्रा वो अलग है और उस प्रात्रा में आपको परमेश्चर से उसका ज्ञान प्रात्र करना है, मिनिस्ट्री के लिए प्रात्रा करनी है, पास्टर के लिए प्रात्रा करनी है, इस्चू के लिए प्रात्रा करनी है लेकिन मेरे जो लीडर सें उनके घर में परत्नी होती हैं so अभी हर दिन एक एक लीडर के घर में परत्ना होगी प्रेसल आइप यूंदर बोच पैदा हो कुछ जानने के लिए संगती रखना दूसरा पॉइंट क्या है संगती रखना आप संगती किस से रखने हैं आप मसी हैं आपकी संगती किस से है अप प्रोसी जो आपका विश्वासी नहीं है उसे रखी है कोई बात नहीं लेकिन आपके उनसे मिलिए संगती क्या मतलब क्या होता है जिनसे आप रोज मिलते हैं जिसे आप हमेशा मिलते हैं जिनसे आप अपनी बात कह सकते हैं संगती इश्व मसी अगर आप वाइबल पढ़ेंगे तो आप जानेंगे कि इश्व मसी की संगती अपने चेलों से हुआ करते थी हमेशा प्रभ्व इश्वर पिता की बारे में बात करते थे इश्व मसी और कोई कोई फाल्दू बात नहीं करते थे पड़ी अपने भाईबर देखा कहीं इश्व मसी कोई कुछ और बात करते हुए चेलों से उबदेश, वचन, सत्य, जोती, मार्ग इसी चीज़ के बारे में बताते रहते थे पिता कौन है अलौकिक शक्ती क्या है अभिशेख क्या है अनुग्रय क्या है इन सारी चीज़ों के बारे में इस जोती बताते रहते थे और वो उसी संगती में रहते थे हमारे लिए संगती जरूटी है तभी हम उस वक्तिसमे को पाकर अपने आपको समार सकते हैं अपने आपको इस सिद्ध बना सकते हैं कि परमेश्ण मुझे सिद्ध बना कब बनेंगे सिद्ध आप जब आपके संगती सही होगी संगती परमेश्ण में संगती चेनों के संगती अपने मसी भाईयों के संगती और उस संगती में वचन उस संगती में क्या होना चाहिए वचन उस संगती में क्या होना चाहिए प्रात्रा होने चाहिए जब रोज आपके अंदर वो संगती होगी मेरे भाई तो पाप आपका पाप अंदर नहीं आएगा आप पाप करने के लिए कोशिश नहीं करेंगे आप पापको पहचान जाएंगे आप शैतान को पहचान जाएंगे रे शेतान मेरे जीवन में आने वाला है, क्योंकि आप रोज संगती में हैं, क्या कहता है परमिशवर, मती 18 का 20, क्यूं संगती करनी चाहिए हमें, ध्यान से देखिए, हमें संगती क्यूं करनी चाहिए, मती 18 का 20, क्योंकि जहां 2 या 3 मेरे नाम पर इकटे होते हैं, वहां मैं उनके बीच में होता हूँ क्या पुर रहा है परबू? उनके बीच में रहते हुं है। अगर आपकी संगति आपके घर में और कोई विश्वासी आता है मसी आता है उसके संगति कर रहे हैं उसके संग प्राथना कर रहा हैं तो पर मेश्ट को अभाद है कि आपके घर में वह आएगा अlaw scratch परमिश्वर वहां आएगा दो या तीन माले लिए किसी ने कही दिया कि छे लोग आपके घर में आएंगे हालालिया और उनमें से चार लोग आए तो आप यह मत कहिए कि चार आएंगे तो हम प्रात्ना करेंगे नहीं दो या तीन हमें उस एक पल को जो प्रभू का है प्रभू आने के लिए तैयार है आपके घर में प्रभू तैयार है आपके जीवन में वो क्या कहता है जहां दो या तीन मिलकर प्रात्ना करेंगे मैं वहां पर आऊंगा इसलिए अगर आप चाहते हैं अपना घर खोलना तो बतईए हमको हमारे बच्चे आपके घर में आएंगे गंड़ा प्रात्ना करेंगे आप नहीं जानते हैं आपके घर में प्रात्ना ज्रूर्य है उस प्रात्ना का महत्म समझजी है आप जहाँ ये दो तीन मिलकर प्रातना करेंगे वहाँ प्रभू आएगा और अगर जहाँ प्रभू आएगा वहाँ से अंत्रकार दूर हो जाएगा इमेन जहाँ दो या तीन मिलकर प्रातना करेंगे इसलिए संगती जरूरी है बब्दिसमें के बाद अगर आपकी संगती नहीं है और आप संड़े के संड़े आते हैं तो आप खत्रे में आप खत्रे में कि संड़े के संड़े आए और रातना अटेंड के फिर घर चले गए फिर छे दिन के बाद नहीं मेरी बेहन संगती जरूरी है और संगती रोज दरूरी है इसलिए अपने घर में आसकते हैं रोज अपने घर में एक दूसरे के घर में अगर अजा सकते हैं प्लीज जाईए प्रात्रा करिए गुटने टेकिए आप इसको इजी मत लीजिए आपके घरों पर शैतान भूके शेर की तरह देख रहा है कि आपको कब नोच खाए आपके पती जो प्रभू में है हो सकता कल अलग हो जाए आपकी पत्नी जो प्रभू में हो सकता कल अलग हो जाए शैतान कभी भी आपको अलग कर सकता है कोई भी चहा, कोई भी लालाज, कोई भी स्वार्थ, शैतान आपके मन में डाल सकता है, कोई भी संदे, कोई भी डर आपके मन में डाल सकता है, इसलिए जब संगती होगी, जब प्रात्रा होगी, तो परमेश्वर का अशीश, परमेश्वर की कृपा, परमेश्वर का अनुग थे, क्यों सफल हुए, चुकि रोज वो शिक्षा पाने की लौ लगाते थे, रोज वो संगती में रहते थे, मन फिराते थे, भटकते थे, फिर प्रभू में रहते थे, पश्चताब करते थे, तीसरा है रोटी तोड़ना, रोज, जब आप रोटी तोड़ते हैं, तब आप कुभूल करते हैं, अंगीकार करते हैं, कि मैं प्रभू का हूँ, रोटी क्या याद दिलाती है, کہ हमें, रोटी याद दिलाती है, कि इश्यू मसी ने हमारे लिए जीवन कमाया है, रोटी याद दिलाती है कि एशू मसी हमारे लिए मरा और मर के जिन्दा हुआ हमें रोज याद करना है कि एशू मेरे लिए मरा है जब आप सुब उठें तो आप याद करें कि एशू मेरे लिए मरा है मुझे बचाने वाला कौन है एशू मुझे शुद्द करने वाला कौन है ईशू ईशू मेरे लिए मरा और मर के जिन्दा हो गया है रोटी हमें याद दिलाती है दाखरस हमें याद दिलाता है हमें शुद्द करने के लिए पवित्र करने के लिए ईशू मसी ने अपना लहू बहाया अपना पवित्र लहु का एक के कतरा इशू मसीने बाया ताकि हम शुद्ध हो जाए हालरीया रोटी हमें परमेश्र के प्रेम के बारे में बता कि परमेश्र का प्रेम कितना महान है वो हमसे कितना प्रेम करता है उसने हमें पाने के लिए अपने एकलोते पुत्र को नहीं रख छोड़ा इसलिए बाइबल कहती है रोमान आट का बत्तिस कहती है कि उसने जब अपने एकलोते पुत्र को नहीं रख छोड़ा परन्तु उसे हम सब के लिए दे दिया परन्तु हम सब के लिए उसने हमें दे दिया अपने पुत्र को वो उसके साथ हमें और सब कुछ क्यों न देगा वो उसके साथ हमें सब कुछ क्यों न देगा क्यों नहीं देगा वो कि आपको क्यों नहीं मिल रहा है कि इस ने जो बलिदान आपके लिए किया है आप ने उस बलिदान को पुरिद्रा सुईकार नहीं किया है कि ताली हमेशा दो हसे बचती है का से नहीं बचती है कि आपने सुईकार नहीं किया उस आशीश को उस माफी को सुईकार नहीं किया आपने आप रोज महसूस नहीं करते कि मैं यह समशुद्धूं क्यों नहीं हो रहा ऐसास क्यों नहीं हो रहा आशीश आपके जीवन में मुझे चेले थे दिन पर दिन रोज लौ लगाते थे संगती में रहते थे रोटी तोड़ते थे परमेशन के प्रेम को महसूस करते थे हमकी कार करते थे yes कीशय मेरे लिए मरामर के जिन्दा हुँ गिया है आलेलोई या हमें हैसास करना महसूस करना की इशू मेरे लिए मरामर के जिन्दा हुआ है। हमें महसूस करना है। हमारे अंदर से यह एहसास कभी न जाए। चाहे मैं अपना नाम भूल जाओं चाहे मैं अपना अस्त भूल जाओं लेकिन ये ना भूनू कि इशू मैसी मेरे लिए मरामर के जिल्दा हो गया क्योंकि इशू मसी के बिना मिला कोई अस्त वही नहीं मैं अक्षून ने हूँ, मैं कुछ भी नहीं हो इशू मसीके बेना इशू नहीं है तो कुछ भी नहीं है इसलिए जो चैले थे दिन पर दिन रोज शीक Tik'Saح प्राफ्ट करने में लवलίν रहते थे, लगे रहते थे संगती में लगे रहते थे रोटी तोड़ते थे और प्रात्ना करने में लवलीन रहते थे प्रात्ना करने में प्रात्ना करने में प्रात्ना करने में मैंने आपको बताया था प्रात्ना हमें पर्मिशन से करिप लेकर जाती है पर प्रात्रा हमारे पास हतियार है प्रात्रा हमें हमारी कमजोरियों को बताती है प्रात्रा हमें पिता के सक्षंता को उसके आशीश को दर्शाती है प्रात्रा के दोरा हम ममश्य में होने वाली जो अपनी आशीश है उसको देख सकते है प्रात्ना में लवलीन रहते थे इसलिए अपने उद्धार को बचा के रखते थे इसलिए अपनी पविद्धा को बचा के रखते थे हालेलुया हम कहीं जानी सकते प्रात्ना करें प्रात्ना करें लवलीन रहें प्रात्ना में और मेरे लिए भी कि मुझे बोलने के समय ऐसा प्रबलवचन दिया जाए कि मैं साहस के साथ सुसमाचार का बेद बता सकूं 18 से पढ़ो, 18 से पढ़ो हर समय और हर प्रकार से आत्मा में प्रात्ना और विंती करते रहो और कौन कह रहा है ये पालुस पालुस कह रहा है जो किसरे आकाश तक जा चुका था जो स्वरक देख कर आ गया था जो इशू को जानता था जिसको इतने प्रकाशन मिला जिसने चौदा पत्रियां लिखी जिसके कपड़ों के छूने से लोग आशीश पाते थे चंगाई पाते थे जो मुर्दों को जिन्दा कर देता था उसके अंदर ऐसा सामर था वो क्या कहता है मेरे लिए प्रात्ना करो हलो हर समय हर प्रकार से प्रात्ना करो आगे बेटा विंती करते रहो विंती करते रहो हलो अपने आपको कभी भी पूर मत समझो कि मैं बहुत आ गया मुझे जिस दिन आपने समझा कि मैं बहुत आ गया है मैं पास्टर से अच्छा हूँ उस पास्टर से अच्छा हूँ बाई साब आप उसी दिन नीचे गरना शुरू कर देंगे कुछ नहीं आता आपको जिसने भी यह बोला है कि मैं उससे अच्छा हूँ आप गए आप आप किसी काबिल नहीं है आप कौन होते बोलने वाले कौन तो अपना वचल लेके भीड़ रहे हैं आप अधिए तो अधार करते दो पालूस कहता है मेरे लिए प्रास्टरा करो वह पालूस कहता है रोज हर प्रकार से निती करो प्रास्टरा में बहुत शक्ती है प्रास्टरा आपको बताती है कि आप कहां कमजोर है प्रास्टरा आपको बताती है कहीं आपके मूँ से कोई गलस शब्द ना निकल जाए कोई ऐसा शब्द आपके मूँ से ना निकले जो आपको गर्व आपके अंदर घमंड लेके राए जहां घमंड होगा वहां प्रभु नहीं है वहां प्रभु नहीं है आललीया रभु नहीं है बड़े बड़े और इसलिए जाकते रहो कि सब पवित्र लोगों के लिए लगातर विंति किया करो उनिस वह और मेरे लिए भी कि मुझे बोलने के समय ऐसा प्रबल वचन दिया जाए कि मेरे लिए प्रात्रा करो कि जब मैं बोलू तो मुझे ऐसा प्रबल वचन मिले जिससे लोगों को अशीश मिले प्रेस लौट इतना प्रकाशन पाने के बाद इतना सामर्थ पाने के बाद उसके शरीर से सामर्त बहता था वो कहता है मेरे लिए प्रासना करो हम जब परमेशन के चुने हुए है जब परमेशन ने हमें उधार दिया जब हमने वक्त प्रासना लिया उसके बाद अगर हमारे जीवन में प्रासना नहीं है हम मसी नहीं है हमारे जीवन में मसीयों के संग संगती नहीं है हम मसी नहीं हमारे अंदर अगर भोष पैदा नहीं होता कि हम शिक्षा प्राप्त करें हम ग्यान प्राप्त करें हम और वचन करें आपको अपने आपको जाशना पढ़ेगा जाशना पढ़ेगा कोई बहाना नहीं मैं नखरी करता हूँ मैं धंदा करता हूँ मैं ये करता हूँ खाने के लिए समय है ना आपके पास तो प्रभू के लिए समय क्यों नहीं है मत खाई एक टाइम खाना मत खाई एक टाइम खाना प्रभू को समय दो बच्चे को घर में आकर बच्चे के संग खेलने के लिए समय है ना, है ना, बीबी के संग प्यार करने के लिए समय है की नहीं है, प्रभू से प्यार करो, प्रात्र ना करो, तभी आप बच सकेंगे तभी ईशु की आने तक तभी ईशु जब आएगा तो हम उसके संग जाएंगे आसान नहीं है उस आशीश को पाईए उसकी आशीश को महसूस करो उसकी कीमत को महसूस करो प्रातना करो मेरे घर में आज प्रातना हो रही है और मैं मना कर रहा हूँ प्रातना की शक्ती को समझगे क्या पता कि उस दिन की प्रातना आपके जीवन में क्या बदलाब लेकर आए क्या पता क्यों कह रहा आप प्रभू के प्रातना करो लगातार प्रातना करो शरीर तो दुर्बल है लेकिन आत्मा मजबूत है उस शरीर को मजबूत करने के लिए प्राथना करो शरीर आपको आजमाईश में लेकर जाएगा प्राथना करो प्रेस अलोट अलेलुए तो जो चेले थे जो उन्होंने बगतिस्मा लिया उन्होंने आप किया हाल अलिया और शिक्सिया प्राथना करने के लिए प्रेस वे घर में जाते रहे, संभती करते रहे, рोती तोड़ते रहे, निरिंतर प्राथना करते रहे और कि उसके भीष में क्या करते रहे? तेखिए हालल अलीया प्रेदर के काम 40 बढ़ी है 40 40 वाँ 2 का 40 उसने बहुत और बातों से भी गवाई दे कर समझाया कि अपने आपको इस टेड़ी जाती से बचाओं उसने बहुत और बातों से भी गवाई दे कर बस गवाई दे कर हलो जब तक आपके जीवन में गवाई नहीं है 43 का दस पढ़िये आपके जीवन में अगर गवाई नहीं है गवाई देते थे कितनों को गवाई देते आप सुब़ से शाम तक कि मैं इशुमती का बच्चा हूँ इशुमसी कौन है इशुमसी स्वर्ग से आया है और गया इशुमसी मरके जिन्दा हो गया कितनों को गवाई देते हैं आप एक जो चुना हुआ है यस आशीष देगा तो आप कर रहे हैं आपको मिलेगा जो आप कर रहे हैं उसका प्रतिपहल आपको यहीं मिलेगा मैं देता हूँ कोई अगर मेरे पास से निकले बिना इशु को जाने मेरा जीवन गलत है कोई मुझसे मिले और हाथ मिलाए और वो इशुमसी को नहीं जानता है लज्जा आने चाहिए हमको मेरी पिता को भी जानता हो मैं कौन हूँ अगर मैं सामने वाले से बोलता हूँ मैं अनिल कोचर हूँ मैं उस पिता की संटान हूँ यह से मिटे चुना है हलो मैं उसके ही उसके अचीश से मैं जिन्दा हूँ यह आपको कभी नहीं बोलना है इसलिए अपना इंट्रोडेक्षन आपका इंट्रोडेक्षन गवा कैसा बनना है कि मैं इस्यू का गवा हूँ यह शाया 430 का 10 43 का 10 यह शाया 43 का 10 क्या कहते है परमेशन गालीए हम मैं जो रसे बोलिए मैं परमेशवर का गवाँ हूँ और उसका दासू Praise the Lord और उसने तुम्हें इसलिए चुना है कि समझ कर मेरी प्रिटी दी करो समझ कर मुझसे प्यार करो ऐसे मत प्यार करो समझ कर वो कौन है जिसका मैं गवा हूँ वो कौन है उस आकाश को बनाने वाला जिसके नीचे मैं खड़ा हूँ उस जमीन को बनाने वाला जिसके उपर मैं चलता हूँ इन हवाओं को बनाने वाला इन हवाओं को मुस्तख पहुंचाने वाला मेरा पिता है गवा बनो कौन है मेरा परमेशर जिसने आकाश और धर्थी को बनाया है कोई दूसरा कहीं भी लिखिए कहीं भी देखिए वो मेरा पिता है वो मेरा इशू है और वो कहता है ऐसे ही मुझसे प्यार मत करो आजकल बहुत ऐसे ही प्यार हो गया है आलेलुया इन फैच्यूएशन एक शब्द है इन फैच्यूएशन इंगलिश का बता क्या शब्द है आपको देखा तो मुझसे प्यार हो गया आपकी शकल पे प्यार हो गया आपके कपड़ों से प्यार हो गया क्यों हुआ प्यार पता खतम हो जाता है, दो तिन के बाद करता है, हालेलोया, वो कहता है समझ कर मुझसे प्यार करो, जब मैं समझ कर आप से प्यार करूंगा, तो मेरा प्यार आपके लिए कम नहीं होगा, मेरा प्यार रोज बढ़ेगा आपके लिए, और अगर मैं किसी कहने पर प्यार कर रहा हूं, कि चलो यार कलीस है चलो यार वहाँ देखो यार वहाँ पर इश्यू है चंगाईया होती है मैं किसी कहने पर आया हूँ और एकर समझ नहीं रहा हूँ तो शैतान आपको यहां से लेकर जाएगा लेकिन जिस दिन आपने समझना शुरू कर दिया कि नहीं है मुझे समझना है है कौन ब्रभू मानू ना मानू अलग बात है लेकिन मैं जानू तो सही कौन है वो जिस दिन आपने उसे समझ के प्यार किया मेरी बेहन आपको कोई भी कलीसी आने से रोक नहीं सकता आफको कोई भी उसका बनने से रोक नहीं सकता है पहली सदी के जो चेले थे उनको लोग मारते थे कोले मारते थे लहूब आते थे फिर भी वो आनंद करते थे आलिलृया क्योंकि वो उसके प्यार को जान गए थे उसकी कीमत को समझ गए थे uffed हलिलृया उस कीमत को हमें समझ ना जान ना है इसलिerness लिए हमें उसके गवाबनना है नंबर वन उसके बाद साथमा क्या है एक मन से और एक दृश्ची कोंट से हमें प्रातरा करने हमारा एक मन होना चацloe जब हम दो लोग मिले तीन लोग मिले हमारा मन एक होना चाहिए, इसी का उन्निसमा पढ़ेंगे अगर, मती 18 का उन्निसमा, मैथ्यू 18, 19, अगर आप पढ़ेंगे तो जब उसमें लिखा हुआ है, कि जहां दो मनुष्य एक के इच्छा के लिए प्राथना करते हैं, तो परमिश्य का स्वर खुलता है और आपकी प मन नहीं है, आप एक मन नहीं है, पती पती एक मन होना ज़रूरी है, कलीश्य और पास्टर एक मन होना ज़रूरी है, अगर मेरा मन और आपका मन एक नहीं है, तो हमारी कलीश्य नहीं बढ़ेगी, लेकिन अगर आपका मन मिरे मन के सांग मिला हुआ है, जिस तरह मुझे बोज आपका है तो मैं आपको सच कह रहा हूं कि आने वले वक्त होई यहां बैठने की जगा नहीं मिलेगी हमें दूसरा कली से शुरू करना बढ़ेगा सुवर्य शाम को कब होगा वो जब एक मन से हम प्राफना करेंगे जब आपका भी बोज होई होगा मेरा भी बोज होई होगा जब मेरी प्रात्रा भी होगी मेरी पत्नी की प्रात्रा भी होगी मेरी वच्चे की प्रात्रा भी होगी हमारी मिनिस्ट्री हमारा घर फलेगा फलेगा प्रब्लम क्या हो रही है कि शैदान हमें एक नहीं होने दे रहा है हमारे पास एक ता नहीं है कि एक था एक यूटिटी हमारे अंदर होनी चाहिए एक साथ लॉट लगा के बारा का दस बढ़ी देखें प्रेटों के काम यह एक्स में बारा का पांच बढ़ी है कलीशिया पूरी कलीशिया एक्ता में एक मन से लॉट लगाकर पत्रस के लिए प्रात्रा कर रही थी Amen जब आप एकता में एक मन होकर जब आप रात्रा करेंगे हम घर में एक ही नहीं है हम कुछ सोचते हैं हमारे बच्चे कुछ सोच रहे हैं पती कुछ सोच रहा है पतनी कुछ सोच रही है हम एक मन एकता के साथ नहीं है जिस जिर हमारे मन में एक होगा एकता एक मन हमारे हमारी ताकत देखिए आपकी ताकत कितनी हो जाएगी आप और आपकी पतनी अगर एक मन से परमेश्वर से कुछ मांगेंगे मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि परमेश्वर इस काइनात को मजबूर करेगा कि वो आपकी इच्छा पूरी हो एक मनहुंसे प्रास प्रात्रा करी है एक दृश्शी कौन एक्ता के साथ हमारे अंदर एक्ता नहीं है हम चर्श आते हैं बटे हुए गलत बात है पहली सदी के जो वो थे अपने चुने हुए थे एक मन थे वो सब लोग एक साथ जीते थे एक साथ खाते थे एक मन के सांग रहते थे कोई बड़ा थोटा नहीं था वह तो यह लिखा है कि वो लोग अपना जो भी उनके पास था वो सब कुछ लाकर प्रिदों के आपके श्रणों पर लखते थे मैं यह नहीं कहा रहा हूँ आपको लेकिन आप एकता में तो आए एक मन तो आए जब आप कलीसी आए तो आपका मन एक होना चाहिए प्रभू से प्यार करिए एक मन से मांगिए आप सब की इच्छा होना चाहिए कि परमेश्र का राज जबड़े आपके अंदर बोज़ना चाहिए कि परमेश्र का राज जबड़े परमेश्र की इच्छा है जो सर्व में पूरी होती है वो जमीन में पूरी हो उसके लिए एक मन एक टाए हो एक टाक के साथ हम परमेश्र की प्रात्वना करें प्रेस अलोट आप देखिए फिर देखिए आप कैसे फल्वंथ होंगे बंदर टूटेंगे शैतान भागेगा शैतान भागेगा आपके चारों तरफ जिस दिन आप में एक टाकी शक्ति जानते न आप एक टाकी शक्ति जानते न अकेली उंगली की कोई कीमत है मुठी कीमत है? यह एकता की शक्ती कोई अगर हिंदुस्तान के लिए प्रातना कर रहा है उसके ज़्या साथ लग जाईए आप हिंदुस्तान में बेदारी आएगी और मेंसर की इच्छा पूरी होगी कुर्णा वालेस के लिए एक मन होकर एकता के संग ब्रात्रा करिए हिंदुसान से निकल जाएगा ईशुमसी के नाम से रेस अलॉट लेकिन हम किसी के लिए मांगते ही नहीं हम तो अपने लिए मांगते बस प्रभू से मांग दो मेरा ठीक हो जाए, मेरा अच्छा हो जाए मेरे घर में सब कुछ हो जाए, नहीं भाई हमें एकता में एक मन होकर उसके सामने चरणों में लवलीन रहना है प्रात्रा में मजबूत करना है अपने आपको और जब ये नौ चीज़ें आप अपने जीवन में अपना लेंगे मैसेच कहरा हूँ, आपका उध्धार नहीं खोएगा आपका जो उध्धार है जिसके लिए आप डर रहे हैं कि कहीं मैं खोना जाओं, आप में दिन बदिन मजबूती आएगी दिन बदिन आप मजबूत होते जाएगे अगर ये नौ चीज़ों को लगातार लवलीन रहिए संगती में लगातार लवलीन रहिए रोटी तोड़ने में लवलीन रहिए लगातार प्रात्रा करिए लगातार गवाही देते रहिए और एक मन एक चित होकर प्रात्रा करिए एक मन एक चित होकर जिस दिन आपने ये नौ चीज़ें करने शुरू की आपके जीवन का रूप अलग होगा आपके जीवन का रूप अलग होगा आपकी सोच बदल जाएगी आपके रहने का तरीका बदल जाएगा अपने समय का सदुपयोग करिए अगर आप लोग चाहते हैं कि हमारे जो अग्मे हैं, अगर आप चाहते हैं कि आप आपके घर में परात्रा हो, हमें बताईए, हम भी चाहते हैं कि आपके घर में परात्रा हो, आलेलोईया, आलेलोईया, प्रेज अलॉट, बब्तिस्मा जो हमें परमेशन ने दिया है, बहुत ही बहुत मुल्य चीज है, उसकी कीमत को समझएं मेरी बहर, उसकी कीमत को समझें। और उसको जो उधार है हमें उसको उसको बचा कर रखना का है। कैसे? जैसे एक बहन घरवती वह है, हलेलुज। जब घरवती हुई, जिस दिन घरव में उसके बीच आया। उत्धार क्या है आपको कैसे समालना है एक औरत जब उसके अंदर कर पहला है और जो उसका जीवन मदल जाता है बदलता है कि नहीं हाललुया वो अपने बच्चे के लिए जीती है उसके खाने पीने में रहने आप अपनी इच्छाओं को बल्यदान कर देंगे अपने टेस्ट को भूल जाएंगी आप मेरे बच्चे को क्या पसंद है हाललुया है के नहीं रेस अलॉट जब एक बच्चे का बीच आपके पत्न मिलता है हमें उसके लिए जीना है जैसे गर्वती माँ अपने बच्चे के लिए जीती है उसी तरह हमें भी उस उद्धार के लिए जीना है जो हमें मुफ्त में मिला है मुफ्त तुम्हें मिला है उसकी कीमत को समझना है बहुत बहुमूली चीज आपको मिली है स्वर्ग जाने का लाइसेंस मिला है अवित रात्मा की चाप आपको दी गई है मेरे भाई अवित रात्मा को शुक्त करिए उसके रुसार जीवन बिताई है प्रभू आपसे बहुत प्यार करता है बहुत उसके प्यार को समझजिए उसकी कीमत को समझजिए मेरे भाई देखिए कि अद्बत आचीश अद्बत करिपा परमेशर आपको देगा क्योंकि परमेशर चाहता है कि हम उस बबतिस्मा लिया है तो आप किस तरीके से उस बबतिस्मे की रक्षा कर सकते हैं अगर आप प्रेटितों के काम दो 38 से 47 के वीश में आप पढ़ेंगे तो इस जो पॉइंट्स आपके 9 पॉइंट्स आपको मिले हैं इन 9 पॉइंट्स को अपने जीवन में लगू करिए आप देखिए परमेशर आपको आशीर देगा बचन ग्रहन किये आपने बोले इशो मसी की इशो मसी की हालेलुया हालेलुया